Techniblogic.com.
Hi, welcome back to Techniblogic Hindi. आज के Tech News की शुरुआत करते हैं काफ़ी मेजर न्यूज़ से जो कि प्राइवेसी रिलेटेड है। वो है आपकी एप्पल की तरफ से। एप्पल ने लास्ट ईयर 2020 में ये अनाउंस किया था कि जो उनका iOS 14 का एक major update आएगा जो कि आपके प्राइवेसी को देखेगा, जिसमें बेसिकली आपका कंट्रोल यूज़र को ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा कि यूज़र अपना डेटा या तो शेयर करना चाहता है या तो नहीं शेयर करना चाहता, वो यूज़र के ऊपर डिपेंड करेगा और ऐप कोई उनको फोर्स नहीं कर सकता ये यूज़र को कि उनको ज़बरदस्ती वो डेटा सेलेक्ट करना ही है कि वो उनसे शेयर करें। तो इसी अपडेट की वजह से एप्पल की ये पॉलिसी काफ़ी ज़्यादा कंपनीज़ को, बड़े-बड़े कंपनीज़ को नहीं पसंद आई कि यूज़र के पास पूरा कंट्रोल चला जाएगा कि वो अपना डेटा कौन सा नहीं शेयर करना चाहते हैं, जिसकी वजह से बाकी कंपनीज़ एडवर्टीज़मेंट्स या जो भी एजेंसीज होती हैं वो ट्रैक कर सकती थी उनका डेटा और उसके हिसाब से सजेशन वगैरह देती थी। तो ये काफ़ी चीज़ आपको पता भी होंगी इसमें से कि आपका डेटा मोस्टली एनालाइज होता है, आप कुछ सर्च करते हैं या फिर कुछ भी करते हैं उसके हिसाब से आपको बेसिकली आपको एड्स या फिर सजेशन या रिकमेंडेशन आते रहते हैं। एंड काफ़ी कंपनीज़ को एप्पल का ये नया अपडेट बिल्कुल पसंद नहीं आया क्योंकि वो इस तरह यूज़र से ज़बरदस्ती वो डेटा कलेक्ट नहीं कर सकते हैं, जिसकी वजह से वो अपने ऑप्टिमाइज़ करते हैं सर्च इंजन्स या फिर जो भी एल्गोरिथम होता है, हर चीज़ जो भी उनकी होती है। तो इस तरह यूज़र को पूरा क्लियर आइडिया भी चलेगा इस अपडेट के थ्रू कि उनका क्या डेटा उनके पास है, क्या वो दे रहे हैं उस पर्टिकुलर ऐप के थ्रू। तो फेसबुक ने कई बार स्टेटमेंट भी डाला है कि एप्पल अपना डोमिनेंस दिखा रहा है इस मार्केट में, ये ऐसा ऐसा करके, तो वो सब चीज़ें भी काफ़ी न्यूज़ में आ चुकी हैं। इसके अलावा गूगल ने भी अपने एडवर्टाइज़र्स को काफ़ी ज़्यादा नोटिस और ये सब बताया है चीज़ें कि उनको किस तरह से वो अप्रोच रखना चाहिए गिवन that कि iOS का ये अपडेट आएगा। इस तरह काफ़ी नुकसान हो सकता है कई एडवर्टाइजिंग एजेंसीज़ वगैरह को जो भी इस तरह के डेटा को कलेक्ट करती थी उनके apps के थ्रू। एंड एप्पल की तरफ से ये काफ़ी बड़ा और बोल्ड स्टेप है। अगर आप इस न्यूज़ के बारे में नहीं जानते हैं और तो डेफिनेटली इसके बारे में थोड़ा और रीड करिएगा। एंड अगर आपके पास कोई फीडबैक हो कि आपको कैसा फील होता है एप्पल के स्टेप के थ्रू, तो डेफिनेटली कमेंट में ज़रूर बताइएगा। प्राइवेसी पॉलिसी के बारे में थोड़ी और आगे बात की जाए तो व्हाट्सएप अभी आपका काफ़ी फेमस हो गया था बीच में, एंड अभी भी है इनफैक्ट कि उसकी प्राइवेसी पॉलिसी ऐसी वैसी हर तरह की है जो भी है। तो इसी के चलते Telegram पे आपके काफ़ी यूज़र्स आ गए। Telegram की बात करें अगर तो Telegram ने एक नया अपडेट निकाला है उनका, उसमें आपको ये ऑप्शन दिया जा रहा है कि आप किसी भी ऐप के थ्रू जो भी आपकी चैट्स हैं या जो भी आपको चाहिए कि आप डेटा एक्सपोर्ट करना चाहते हैं वो डेफिनेटली आप कर सकते हैं, चाहे वो व्हाट्सएप से हो या फिर चाहे किसी और ऐप पे आपने चैट की हो तो उसको आप एक्सपोर्ट करके Telegram पे ला सकते हैं। अगर आप OnePlus 6 या फिर OnePlus 6T के यूज़र हैं तो आपको अब नया अपडेट मिल जाएगा अपनी सेटिंग्स में। अपडेट का वर्जन है 10.3.8, ये आपका जनवरी के सिक्योरिटी पैचेस को इंक्लूड करके ही आपको मिल जाएगा। एंड अगर आप इस OnePlus user हैं तो डेफिनेटली आप इसको जाके अपडेट कर सकते हैं। एंड रही बात एंड्रॉयड 11 की, तो वो कब तक आएगा अपडेट, इसका भी कुछ श्योर नहीं कहा जा सकता।
कल के Tech News में मैंने थोड़ा सा डिस्कस किया था ब्रीफ में कि GameStop के शेयर्स कैसे इतने ज़्यादा हाई चले गए थे। रेडिट यूज़र्स ने काफ़ी बेट लगाई थी इस पर, कई लोग इसको शॉर्ट किए थे उसके शेयर्स को। तो शेयर और स्टॉक्स और ट्रेडिंग की बात तो मैं इसमें नहीं करने वाला, बट डेफिनेटली ये काफ़ी इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट था कि किस तरह लोगों ने मिल के एक सॉर्ट ऑफ आपके जो वॉल स्ट्रीट के जो कम्युनिटी थी उसको पूरा हिला दिया। एंड बात करें अगर ट्रेडिंग apps की तो एक Robinhood करके एक ऐप है जिसमें उन्होंने मना किया कि वो अब अपने ऐप के थ्रू आपको GameStop के शेयर्स की ट्रेडिंग करना बंद कर देंगे कुछ टाइम के लिए फ़िलहाल। तो इस पर काफ़ी ज़्यादा लोग गुस्सा भी हो गए थे, उसके खिलाफ lawsuit फाइल हो गया। lawsuit फाइल होने के बाद भी जब Robinhood को जाके वन स्टार वगैरह इस तरह की रेटिंग्स दी गई तो कुछ टाइम बाद चौबीस घंटे बाद फिर से उस Google Play Store पे जो रेटिंग थी उस Robinhood ऐप की, तो फिर से वो वन स्टार वाली सारी हटा दी गई। ये आपने शायद india में भी देखा होगा जब आपका टिकटॉक वर्सेस यूट्यूब का चला था ट्रेंड, तो टिकटॉक को काफ़ी ज़्यादा नेगेटिव रिव्यूज़ दिए गए थे, तो वो अगले एक दो दिन में जाके फिर से सारे हटा दिए गए थे। तो ऐसा सिमिलर फिनोमिनन यहाँ पर भी देखने को मिला। और क्या न्यूज़ आती है GameStop से रिलेटेड, मैं उसको डेफिनेटली Tech News के अगले एपिसोड में कवर करूंगा। छब्बीस जनवरी रिपब्लिक डे के दिन आपका FAU-G रिलीज़ हो गया था। FAU-G रिलीज़ से पहले ही उसके इतने सारे रजिस्ट्रेशंस हो गए थे। अब टोटल इस पर बताया जा रहा है कि पाँच मिलियन डाउनलोड इसके हो चुके हैं। Google Play Store पे आपका फर्स्ट नंबर पे चला गया है ऐप, जो Free Games की कैटेगरी में आता है। फ़िलहाल आपने अगर इसको खेला होगा तो आपको पता ही होगा सिर्फ कैंपेन मोड है इसमें, दो और मोड्स आने की उम्मीद है। अब देखते हैं कि वो कब तक आएगा। Jio आपका दो हज़ार सोलह में india में लॉन्च हुआ था। उस टाइम से लेके अब तक चार साल में उसने काफ़ी ज़्यादा बड़ी चीज़ें अचीव कर ली हैं। india का तो सबसे बड़ा नेटवर्क प्रोवाइडर Jio ऑलरेडी बन ही चुका है। इसके अलावा साथ साथ वो वर्ल्ड का थर्ड लार्जेस्ट नेटवर्क प्रोवाइडर भी बन चुका है। इसके करेंट जो आपके यूज़र्स है फोर हंड्रेड मिलियन के अप्रॉक्स बताए जा रहे हैं। Xiaomi की बात करें तो उसने अपना एयर चार्ज टेक्नोलॉजी रिलीज़ किया है। उन्होंने आज ही उसके बारे में ट्वीट किया, अपने साइट पे एक ब्लॉग डाला जिसमें उस टेक्नोलॉजी के बारे में वो बताते हैं कि आपकी जो पाँच वॉट की जो डिवाइसेस हैं वो आप इजीली चार्ज कर सकते हैं, आपको उसको कनेक्ट करने की ज़रूरत नहीं। एंड कोई भी बीच में उसका फिजिकल ऑब्स्टेकल होगा रूम में अगर उस डिवाइस और आपके गैजेट से, तो भी कोई इशू नहीं होगा, आप उसको बिना टेंशन के आराम से चार्ज कर सकते हैं। उनका बेसिक एम है कि वो हर चीज़ को वायरलेस करना चाहते हैं। तो देखते हैं कि इनका ये जो नया अटैम्प्ट है और इन जो इनकी डिवाइस है वो कितनी सक्सेसफुल होती है। That's it for today. आज के Tech News में बस इतना ही था। अगर आपने गिव अवे में पार्टिसिपेट नहीं किया है जो हमारे चैनल पे चल रहा है तो आप उसको चेकआउट ज़रूर करिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Don't forget to subscribe to our channel and thank you for watching.
Techniblogic dot com.